Good morning my dear students, कैसे हैं आप लोग? तो सभी को स्वागत है हमारे इस एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे जहां पर हम तैयारी कर रहे हैं SBI clerk की। मगर जो मैं पढ़ा रहा हूं बच्चों वो आपके काम आने वाला है बैंकिंग के सभी एग्जाम्स में। आ, सभी को नमस्कार। आ, क्रिस्टल, संजीत, पूजा, प्रियंका, कोरा, देवेंद्र, सुषमा देवी, सिंटू, है ना, काव्या दुबे, अरविंद, दीपा, सोनाली, अमीषा, अंबिका जी, हर्ष, पुष्पा, लर्निंग आर्या, आप सभी को नमस्कार, आपका स्वागत है बेटा। तो शुरू करते हैं आज की क्लास सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का पार्ट थ्री। ठीक है बच्चों, अब इसकी शुरुआत करते हैं आज हम एक नए कॉन्सेप्ट से। आ, देखो बेटा, टॉपिक जो है, जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको मैं बता दूं टॉपिक है किस बारे में। तो बेटा टॉपिक क्या है, आइए पहले ये बता देता हूं, क्योंकि कुछ बच्चे हैं जो पहली बार क्लास में आए हैं उन्हें भी बताना बनता है। जैसे कि आ, वाक्य है, मैं बिल्कुल बेसिक बता रहा हूं टॉपिक है किस बारे में। जैसे वाक्य है I is, अब अभी आंसर देना नहीं है तो बिल्कुल बेसिक बता रहा हूं मैं। जो बच्चे पिछले दो दिनों से क्लास देख रहे हैं उन्हें तो आंसर पता ही होगा, और जो बच्चे पहली बार हैं उनको भी पता ही होगा। आई, और दूसरा है she is oblique are, है ना, हैप्पी। तो प्यारे बच्चों, असल में आ, यहाँ पर सब्जेक्ट कौन है, आई, और शी क्या है, हमारे सब्जेक्ट हैं, और इज और एम क्या है, इज और आर क्या है, वर्ब है। तो सब्जेक्ट के अनुसार, जैसे आई के अनुसार एम आएगा और शी के अनुसार इज आएगा, इसी को बोलते हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, यानी सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब सही है या गलत है। ये बात मैंने केवल उन बच्चों को बताई है जो आज पहली बार आए हैं क्लास में, क्योंकि टॉपिक क्या चल रहा है ये ना पता होने पर बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। तो बच्चों समझ में आ गया कि हम टॉपिक क्या कर रहे हैं कि सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब का एग्रीमेंट सही है या गलत है। अब चलते हैं हम कॉन्सेप्ट की तरफ। तो आज हमारा पहला कॉन्सेप्ट है कि यदि हमारे दो नाउन किसी प्रेपोजिशन से जुड़ जाएं, यदि दो नाउन हमारे किसी प्रेपोजिशन से जुड़ जाएं, अब जो नाउन कौन कौन से, अच्छा दूसरी बात, ये दोनों नाउन होने चाहिए सिमिलर, यानी कि एक जैसे। तो जब भी दो एक जैसे नाउन, जब भी दो एक जैसे नाउन किसी प्रेपोजिशन से जुड़ जाएं तो उसमें वर्ब क्या आती है वो हम देख रहे हैं। तो आपके सामने चार सेंटेंस हैं। अब देखिए, आप देखेंगे जरा कि बॉय ये हमारा क्या है, नाउन है, ये चारों, और ये भी हमारा नाउन है, है ना, ये सारे हमारे कौन है, नाउन है। और बीच में प्रेपोजिशन कौन सा है हमारा, आफ्टर, हमारा जो है ये प्रेपोजिशन है। ठीक है बेटा, तो मेरा सवाल है कि और ये आपका नाउन है। तो मेरा सवाल क्या है, समझ में आ गया कि प्रेपोजिशन जो है इनमें से कौन सा वाक्य सही है। पहला वाक्य है boy after boy is running, कि लड़के के पीछे लड़के भाग रहे हैं, या फिर लड़कों के पीछे लड़के भाग रहे हैं, या लड़कों के पीछे, है ना, लड़, लड़के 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 के पीछे भाग रहे हैं, या फिर लड़के के पीछे लड़का भाग रहा है। तो नियम क्या कहता है बच्चों, नियम कहता है कि ये पहले तीनों गलत हैं और चौथा सही है। अब सवाल उठता है क्यों? अरे वाह क्या बात है, कई बच्चों ने पहले सही सही उत्तर दे भी दिया। तो सवाल उठता है वजह क्या है? वजह बेटा यह है कि जब भी दो नाउन, दो एक जैसे नाउन प्रेपोजिशन से जुड़े हैं तो होता क्या है, होता क्या है बच्चों कि ये दोनों नाउन होने चाहिए सिंगुलर, यानी दोनों ही नाउन एक वचन होना चाहिए, ठीक है, दोनों ही नाउन सिंगुलर, और इसके साथ वर्ब यानी कि क्रिया भी सिंगुलर आती है, ये इसकी वजह है। तो देखें जरा गलती कैसे हुई। पहला सेंटेंस देखते हैं। पहले सेंटेंस में क्या गलती है कि भाई बॉय तो सही है, बॉयज नहीं होना चाहिए, है ना। पहला सेंटेंस में बॉय नहीं, ये नहीं होना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं, तो ये गलत है बॉयज। दूसरे में क्या गलती है, दोनों में बॉयज है, ये भी गलत है। तीसरे में क्या गलती है, बॉयज, मगर चौथा जो है बिल्कुल सही है, boy after boy is running, यानी दोनों ही नाउन सिंगुलर हैं और क्रिया भी सिंगुलर है। तो प्यारे बच्चों ये चीज इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा, कि जब भी दो एक जैसे नाउन किसी प्रेपोजिशन से जुड़े हैं तो नाउन भी सिंगुलर रहता है और वर्ब भी सिंगुलर रहता है। बच्चे क्लियर हो गया? तो एन लिख दीजिए, एन मतलब नेक्स्ट, और उससे हम लोग एक और एग्जांपल दूंगा, मैं आपको एक और एग्जांपल दूंगा। हाँ बेटा क्लियर हो गया बेटा, तो नेक्स्ट लिख दीजिए, एन लिख दीजिए, एन मतलब नेक्स्ट। शाबाश बच्चों शाबाश। अब एक और एग्जाम्पल आपके सामने, अच्छा ये आपके सामने ये एग्जाम्पल है, इन तीनों में से कौन सा सही है, और यदि आपको लगता है तीनों गलत हैं तो क्या सही होगा लिख के बताइए। हाँ प्यारे बच्चों, यदि आपको लगता है तीनों में से कोई सही है तो वो लिखिए, जैसे वन या टू या थ्री कौन सा सही है, और यदि आपको लगता है तीनों ही गलत हैं तो कौन सा सही होगा ये बताइए, लिख के बताइएगा कौन सा सही है। हाँ बच्चे, आ, सुषमा जी गलत आंसर है। आ, पूजा बिल्कुल, वीरेंद्र और पूजा बिल्कुल सही कहा, पूजा ने तो सही उत्तर दे भी दिया। देखो बेटा तीनों गलत हैं, पहले में यहां पर गर्ल्स है तो ये गलत हो गया, दूसरे में दोनों में ही गर्ल्स है तो ये भी गलत हो गया, और तीसरे में यहां पर गर्ल्स है तो ये भी गलत हो गया। तो पूजा जी ने और आस्था बिल्कुल सही है बेटा, लाला भाई, गांची, पल्लवी, नगमा, ओके वेरी गुड बेटा। तो सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होना चाहिए गर्ल।
upon girl is standing, कि लड़की के ऊपर लड़की खड़ी है। अब एक सवाल बच्चा करता है, यदि प्रेपोजिशन के साथ दो अलग-अलग नाउन हो तो, तो वो ग्रामेटिकली गलत होता है। यदि प्रेपोजिशन के दो अलग नाउन जुड़े तो उन नाउन का जुड़ना ही गलत है। ठीक है बच्चों, बेटा क्लियर हो गया? क्या बात है, 99% बच्चों ने 100% सही उत्तर दिया है। आगे बढ़ जाएं बच्चे, अगर ये क्लियर हो गया है तो नेक्स्ट लिख दीजिए। हाँ बेटा जी, अगर ये क्लियर हो गया है तो नेक्स्ट लिख दीजिए। अब हम करेंगे अगला एक और नया इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। यस बच्चों, शाबाश बच्चे। अगला कॉन्सेप्ट क्या है ये देखते हैं। अगला कॉन्सेप्ट है कि यदि आर्टिकल के साथ सब्जेक्ट जुड़ा हो, यदि सब्जेक्ट में आर्टिकल जुड़ जाए तो क्या होता है। यदि सब्जेक्ट में कोई आर्टिकल जुड़ जाए तो क्या होता है, आइए समझते हैं। और मैं बेटा इसको बिल्कुल बेसिक से समझाऊंगा, ध्यान से देखिएगा। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले तो हम एक रेखा खींच लेते हैं ताकि मेरे बच्चे आराम से समझ सकें। तो देखो बेटा, मान लीजिए एक वाक्य है, a, a teacher and singer is oblique are busy, और दूसरा वाक्य है a teacher and a singer is oblique are busy. तो प्यारे बच्चों, इसमें सवाल उठता है किसमें ए आएगा, किसमें बी, यानी किसमें इज आएगा और किसमें आर आएगा। इस सवाल का जवाब बड़ा आसान है। क्या कि मान लीजिए यदि वाक्य में एंड कंजक्शन के साथ, यदि वाक्य में एंड कंजक्शन के साथ इस तरह से आप देखें तो करना क्या है, बड़ा आसान है कि देखिए यहां पर टीचर और ये टीचर है और आर्टिकल है केवल पहले में। तो जब यहां पर दो सब्जेक्ट जोड़े जाएं, जब दो सब्जेक्ट जोड़े जाएं और आर्टिकल केवल पहले वाले नाउन में लगा हो, इसका मतलब ये एक ही व्यक्ति है जो टीचर भी है और सिंगर भी है, इसलिए इस वाक्य में इज आएगा, आर नहीं। लेकिन यदि आप सेकंड वाक्य देखें तो सेकंड वाक्य में बेटा पहले देखिए जरा ध्यान से, यहां भी आर्टिकल है और यहां भी आर्टिकल है। तो जब दोनों नाउन में आर्टिकल लग जाए तो इसका शुद्ध मतलब है कि ये टीचर एक अलग व्यक्ति है और सिंगर एक अलग व्यक्ति है। इसलिए यहां पर सेकंड सेंटेंस में प्यारे बच्चों इज नहीं आर आएगा। मैं फिर से समझा रहा हूं, जब दो नाउन एंड नाम के कंजक्शन से जुड़े और आर्टिकल केवल पहले नाउन के साथ हो, इसका मतलब एक ही व्यक्ति है। और यदि दोनों में आर्टिकल लगा हो, आर्टिकल कोई भी, ए एंड द कोई भी, तो इसका मतलब दो अलग अलग व्यक्ति हैं। बच्चे क्लियर हो गया तो नेक्स्ट लिख दीजिए। फिर मैं आपको दूंगा एक क्वेश्चन जैसे एग्जाम में आया था। अब आप एक क्वेश्चन देखेंगे जैसे एग्जाम में आया था। शाबाश बच्चों, शाबाश, वेरी गुड बेटा। और जो लाइक्स है ना, लाइक्स जो आपने अपनी जेब में छुपा रखे हैं उसे निकाल लो। है, इतनी मेहनत कर रहा हूं मैं और लाइक्स करने में इतनी कंजूसी, बता रहा हूं मैं, पाप लगेगा पाप। <laughs> खैर मजाक की बात अलग है। ये क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा प्लीज। <laughs> यस गाइस, आंसर दीजिए। अ सिंगर, अच्छा ये ये बता दूं मैं आपको, ये ए पार्ट है, किस पार्ट में गलती है बताना है। ये बी पार्ट है, ये सी पार्ट है और ये डी पार्ट है, और अंत में है ई, मतलब नो एरर। किस पार्ट में गलती है बता दो जरा जल्दी से। क्या बात है, मेरे शिकारी बच्चे आंसर दे रहे हैं। ज्योति बहन आपका आंसर है ई, मतलब नो एरर। ओ बेटा गलती है, देखो बेटा यहां पर क्या लिखा हुआ है, सिंगर के साथ आर्टिकल है लेकिन डांसर के साथ कोई आर्टिकल नहीं है। इसका मतलब ए पार्ट में कोई गलती नहीं है, ए पार्ट सही है, लेकिन बी पार्ट में आर की जगह इज होना चाहिए कि अ सिंगर और डांसर। अच्छा यहां पर टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, एंड यहां पर टाइपिंग मिस्टेक में चला गया है एंड, अ सिंगर एंड, अच्छा ये तो रंग नहीं दिखेगा, ये टाइपिंग मिस्टेक में मेरे बच्चों चला गया है and a singer and dancer are awarded की जगह इज अवार्डेड आएगा। बिल्कुल सही है, सभी बच्चों ने सही उत्तर दिया, केवल एक बच्चे को छोड़कर। कोई बात नहीं बेटा, आप भी कोशिश कीजिएगा। हाँ बेटा क्लियर हो गया। तो एग्जाम में ऐसे आएगा, कितना आसान है ये। तो बी पार्ट में गलती है, यानी कि आपका आंसर है बी, यानी कि टू है ना, टू आंसर है आपका। आगे बढ़ जाओ बेटा, क्लियर हो गया तो नेक्स्ट लिख दीजिए। हाँ बच्चे अगर ये क्लियर हो गया है तो नेक्स्ट लिख दीजिए। इसके बाद मैं आपको एक नया और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कराऊंगा। अच्छा एक बात आपको बता दूं मैं कि जो मैं पढ़ा रहा हूं ये केवल SBI Clerk में नहीं, Bank के सभी एग्जाम में काम आएगा, चाहे SBI Clerk हो, एसबीआई पीओ हो, आईपीएस क्लर्क हो, या फिर आईपीएस पीओ हो, या फिर आरबीआई का एग्जाम हो, तो जितने भी Bank के एग्जाम है उसमें 100% ये सारा काम आएगा। ठीक है बच्चे, आगे बढ़ रहा हूं मैं अगले कॉन्सेप्ट पर। अब देखिए अगला कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि मोस्ट ऑफ के साथ यूएन का मतलब क्या है? यूएन मतलब अनकाउंटेबल नाउन और काउंटेबल नाउन जुड़े हों तो क्या होता है, है ना। मोस्ट ऑफ के साथ यदि अनकाउंटेबल नाउन या काउंटेबल नाउन जुड़े हों तो क्या होगा, आइए देखते हैं। तो देखो बेटा, एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। तो सबसे पहले तो हम लोग एक यहां पर रेखा डालेंगे। अब वाक्य दे रहा हूं, इसको ध्यान से देखिएगा। वाक्य है most of the water is oblique are dirty, कि अधिकतर पानी गंदा है। और दूसरा वाक्य है most of the boys has oblique have come. तो प्यारे बच्चों, मोस्ट ऑफ की खासियत क्या है उसको देखते हैं। खासियत यह है बच्चों कि जब भी इस तरह का वाक्य है तो चाहे अनकाउंटेबल नाउन हो जैसे वाटर, और चाहे बॉयज प्लूरल काउंटेबल नाउन हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप यहां पर दोनों ही वाक्यों में नाउन के हिसाब से यहां पर वाटर है तो इज और यहां पर, अ, बॉयज है तो हैव लगाएंगे। ठीक है बेटा, यानी मोस्ट ऑफ एक ऐसा एडजेक्टिव है, मोस्ट ऑफ एक ऐसा एडजेक्टिव है कि जब वो नाउन के साथ आए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, नाउन के साथ आए। अच्छा, कुछ बच्चे पहले में आ, आ, लाहा संग, संग, संगनिक लाहा, बेटा आपका आंसर गलत है, ऊपर इज आएगा क्योंकि वाटर है और नीचे हैव आएगा क्योंकि बॉयज है। हाँ बेटा जी, क्लियर हो गया ये? प्यारे बच्चों क्या ये क्लियर हो गया? जल्दी से बताइए। हाँ जी, क्लियर हो गया बेटा, तो नेक्स्ट लिख दीजिए। आसान है, इजी है, लेकिन इंपॉर्टेंट है। हाँ बेटे जी, बेटा जी यह क्लियर हो गया तो नेक्स्ट लिख दीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल, तो इस चीज को याद रखना कि मोस्ट ऑफ से कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है बेटा, तो इसको यदि मैं सूत्र में बताऊं, अगर सूत्र में बताऊं तो मैं ये कहूंगा कि most of plus uncountable noun plus singular verb और most of plus plural countable noun plus plural verb. ठीक है बच्चे, आ, आपको पीडीएफ मिलेगी, उसमें ये मिल ही जाएगा। अच्छा, पुष्पा जी कह रही हैं, हाँ बेटा, हाँ बेटा, तो पुष्पा जी कह रही हैं कि एक बार और, तो बेटा पुष्पा बहन आ, आपके लिए एक और बार एग्जांपल दे देता हूं। जैसे कि most of the information is, is are बहुत कर लिया, was were true, और नीचे most of the questions is are easy. तो प्यारे बच्चों आप लोग आंसर देंगे। और पुष्पा बेटा मैंने एक और एग्जांपल दे दिया है, आप लोग आंसर दीजिए। ए ए या ए बी या बी बी या बी ए, क्या होगा? बी ए या ए बी या ए ए या बी बी, क्या होगा आंसर? नहीं बेटा, मोस्ट ऑफ के साथ ऐसा नहीं होता। मोस्ट ऑफ के साथ अनकाउंटेबल नाउन और काउंटेबल नाउन सारा खेल खेलते हैं। आप लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं कि प्रेपोजिशन की वजह से ऐसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ के केस में ये लागू नहीं किया जाता। ठीक है बेटा, यही चीज मुझे बतानी थी, इसलिए ऊपर इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल नाउन है तो ए, और नीचे क्वेश्चंस प्लूरल काउंटेबल नाउन है तो बी। हाँ बेटा, जो बच्चे कह रहे हैं कि ऑफ प्रेपोजिशन इसकी वजह से ऐसा क्यों हो रहा है, तो बेटा याद रखना मोस्ट ऑफ एक अपवाद यानी एक्सेप्शन को फॉलो करता है। ठीक है बच्चे, हाँ बेटा जी क्लियर हो गया, तो नेक्स्ट लिख दीजिए। और मेरे सभी बच्चों ने सही आंसर दिया है, लेकिन अभी भी कुछ बच्चे अपने स्विस Bank के अकाउंट से लाइक्स की कंजूसी कर रहे हैं। <laughs> आगे बढ़े बेटा, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला जो है इसमें तीन बाई हैं, लॉट ऑफ, अ लॉट ऑफ और लॉट्स ऑफ। ये भी बच्चों को अक्सर कंफ्यूज करता है कि इनके साथ जो वर्ब है, इनके साथ यदि वर्ब आए तो वो क्या होगी, है ना। ये एक सवाल है। आइए बच्चों इसका मैं जवाब देता हूं आपको, है ना। अब देखते हैं इसका जवाब क्या होगा। तो बेटा इसका जवाब ये है कि यहां पर यदि इन तीनों के साथ जो मैं लिख रहा हूं वो तीनों में लागू होता है, इन तीनों के साथ यदि अनकाउंटेबल नाउन जुड़ा हो तो सिंगुलर वर्ब, और यदि प्लूरल काउंटेबल नाउन जुड़ा हो तो प्लूरल वर्ब आता है। मगर बच्चा क्या सोचता है कि लॉट ऑफ और लॉट्स ऑफ में अंतर होता होगा, यहीं पर बच्चा धोखा खा जाता है। ठीक है बेटा, अब इसके एग्जाम्पल देखते हैं। वाक्य देखिएगा प्यारे बच्चों, lot of oxygen is are wasted.
Lot of books is oblique are missing, कि कई किताबें गायब हैं। और मैं ये आशा करूंगा जितने भी एग्जाम्पल दूंगा एक भी बच्चा गलत आंसर नहीं देगा, ऐसा मुझे यकीन है। अगला वाक्य, lots of girls is are working. Lots of knowledge is oblique are gain, कि गेन मतलब हासिल होना। अगला वाक्य, a lot of <coughs> petrol is are used. और आखिरी वाक्य है a lots, a lot of, uh, uh, boys was were ready. प्यारे बच्चों, बोर्ड की कमी है लेकिन आपके और मेरे दिल में और हिम्मत की कमी नहीं है, है ना। तो बेटा बोर्ड थोड़ा छोटा हो गया है लेकिन कोई बात नहीं। आंसर आप सभी बिना क्वेश्चन नंबर दिए दें और मैं ये मान के चल रहा हूं कि एक भी बच्चा गलत आंसर नहीं देगा। क्वेश्चन नंबर लिख, मत लिखना। ये छह वाक्य हैं, जैसे कि बी ए बी ए ए ऐसे करके आप पांचों के आंसर एक साथ दे दीजिए एक ही क्रम में, है ना, एक ही क्रम में दे दो। मैं ये मान के चल रहा हूं कि 90% बच्चे, मुझे नहीं 100% बच्चे सही आंसर देंगे। हाँ बेटा जी, आंसर दीजिएगा। आइए बच्चों, आपके पास 5 सेकंड है, उसके बाद मैं आंसर दूंगा। बच्चे 5 सेकंड है, उसके बाद मैं आंसर दूंगा। 5 सेकंड। वेरी गुड, वेरी गुड बच्चा, वेरी गुड, एक्सीलेंट। तो बेटा पहले वाक्य में देखिए, ऑक्सीजन है अनकाउंटेबल नाउन तो इज आएगा, बुक्स है काउंटेबल नाउन तो आर आएगा, गर्ल्स है काउंटेबल नाउन तो आर आएगा, नॉलेज है, अरे।
नॉलेज है अनकाउंटेबल नाउन, नॉलेज है अनकाउंटेबल नाउन, ये आपका ई है, ठीक है बच्चों, ये ई है, K N O W L E D G E, knowledge है आपका अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है बच्चा, नॉलेज है आपका अनकाउंटेबल नाउन तो इज आएगा, और हाँ जी नॉलेज है अनकाउंटेबल नाउन इज आएगा। अरे क्या हो रहा है ये, इज आपका पेट्रोल है अनकाउंटेबल नाउन इज आएगा, बॉयज है काउंटेबल नाउन तो वर आएगा। तो आंसर है आपका ए बी बी ए ए और बी। तो मुझे यकीन है कि आप लोगों का आंसर सही होगा। ये चीज याद रखना। अच्छा पता है ये मैंने क्यों बताया, इसकी वजह है, इसकी वजह है कि बच्चा सोचता है कि सर, अच्छा इसकी वजह बताऊं क्या है, बच्चा सोचता है कि लॉट ऑफ के साथ अनकाउंटेबल नाउन आता होगा और लॉट्स ऑफ के साथ काउंटेबल नाउन आता होगा। ये बच्चा गलतफहमी मान लेता है और मुझे यकीन है कि आपकी आज ये गलतफहमी खत्म हो गई होगी, है ना बेटा। गलत ये समस्या आपकी अब जिंदगी भर के लिए खत्म हो जाएगी। तो इस चीज को याद रखना कि लॉट ऑफ, अ लॉट ऑफ और लॉट्स ऑफ तीनों के साथ अनकाउंटेबल नाउन आए तो सिंगुलर वर्ब और प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तो प्लूरल वर्ब आता है। तो सारा खेल नाउन पर डिपेंड करता है। हाँ बच्चे आगे बढ़ जाओ, मेरे शिकारी बच्चों, क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? यस गाइस। अच्छा मैं आपको नीचे भी कहना मोबाइल में देख रहा हूं। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे। ये अगला क्वेश्चन है कलेक्टिव नाउन को लेकर। कलेक्टिव नाउन क्या होते हैं जरा बताइए, किसी को पता है कलेक्टिव नाउन क्या होते हैं? एक दो एग्जांपल दो जरा, एक दो एग्जांपल दीजिए जरा, कलेक्टिव नाउन क्या होते हैं। हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, एलआईसी के लिए भी 100% तैयारी कर सकते हैं बच्चे। ग्रुप ऑफ, चलिए तो मैं समझाता हूं कलेक्टिव नाउन होता क्या है। आज आपको बिल्कुल बेसिक से समझाऊंगा कि कलेक्टिव नाउन बना क्यों। पहले मैं बेसिक बताऊंगा, फिर ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में कैसे काम आता है ये बताऊंगा। तो देखो बेटा, सिंगुलर, प्लूरल, और कलेक्टिव नाउन। मैं कलेक्टिव नाउन को सीधा सीएन लिख देता हूं, कलेक्टिव नाउन। ठीक है बच्चे, अब जैसे कि एक सिंगुलर नाउन है जज। जज कौन है? जज पता ही है आपको, कोर्ट में जज बैठते हैं। जज का प्लूरल क्या होगा? जजेस। और जज का कलेक्टिव नाउन क्या होता है? जजों का समूह जूरी, जजों का समूह जूरी होता है। इसी तरह सोल्जर है, सोल्जर है सैनिक यानी कि सिंगुलर, प्लूरल क्या होता है? सोल्जर्स। और कलेक्टिव नाउन क्या होता है? आर्मी या फिर ट्रुप, ट्रुप। ठीक है बच्चा, तो इससे क्या पता लगा? इससे पता लगा कि कॉमन नाउन के समूह को, कॉमन नाउन के समूह को कलेक्टिव नाउन कहते हैं। ठीक है, कॉमन नाउन के समूह को कलेक्टिव नाउन कहते हैं। दूसरी बात, कलेक्टिव नाउन प्लूरल नहीं होते। भाई प्लूरल तो जजेस है, सोल्जर्स है, कलेक्टिव नाउन प्लूरल नहीं होते। फिर से सुन लीजिए, कलेक्टिव नाउन प्लूरल नहीं होते। लेकिन <coughs> जैसे मैंने कहा, एग्जांपल देता हूं पहले, जैसे, जैसे कि आर्मी का एग्जांपल देके देखते हैं। Army, army is are ready, कि आर्मी तैयार है, आर्मी हमारी तैयार है, आर्मी इज और आर रेडी। तो हम सब जानते हैं यहां पर इज आएगा, आर नहीं आएगा, ऐसा हम सबको पता है। तो सबसे पहले मैंने बताया कि कलेक्टिव नाउन होता क्या है, कॉमन नाउन का समूह कलेक्टिव नाउन। दूसरा, कलेक्टिव नाउन सिंगुलर होता है, लेकिन मैं अगले पन्ने पे बताने वाला हूं धोखा कि इसी आर्मी के साथ इज कब गलत हो जाता है और आर कब सही होता है। नहीं बेटा पीपल, नहीं बेटा पीपल जो है आपका वो प्लूरल माना जाता है, पीपल, पुलिस, ठीक है बेटा, ये प्लूरल माना जाता है। ठीक है बेटा, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बेटा आगे बढ़े, यहां तक क्लियर हो गया तो देखें जरा धोखा। यदि आप तैयार हैं तो मैं आपको धोखा दिखाऊं, तैयार हैं तो लिख दीजिए एन, एन मतलब नेक्स्ट। हाँ बच्चे तैयार हो गए तो नेक्स्ट लिख दीजिए, क्योंकि अगले पन्ने पे आप देखने जा रहे हैं धोखा। तैयार हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों धोखा क्या है आइए समझते हैं। ठीक है, मैंने कुछ कलेक्टिव नाउन दे दिए हैं। जूरी <coughs> जजों का समूह, ठीक है, जूरी जजों का समूह। मॉब हिंसक भीड़ को कहते हैं मॉब। ठीक है, मैं सभी के अर्थ बता रहा हूं, हिंसक भीड़ मॉब। काउंसिल क्या होती है, जो जैसे कि, अ, वकीलों की काउंसिल होती है। कमेटी, ऑडियंस मतलब दर्शक हैं, क्राउड मतलब भीड़ है, सामान्य भीड़, फैमिली है, असेंबली है, army, team, class, government, public, crew. Crew मतलब पानी के नाविकों का समूह। ठीक है बेटा, अब नियम क्या कहता है आइए समझते हैं। नियम क्या कहता है, जैसे कि <clears throat> मैंने कहा The class is oblique are happy about his oblique its oblique their new teacher. यही लिख देते हैं न्यू टीचर, न्यू टीचर। और दूसरा वाक्य है the class has oblique have different views about his oblique its oblique their new teacher. तो प्यारे बच्चों, अगर आप पहले वाक्य में देखें तो पूरी क्लास का विचार है कि वो हैप्पी हैं, यानी कि सभी का विचार एक ही जैसा है। तो जब भी कलेक्टिव नाउन का एक ही जैसा विचार हो, चाहे वो कोई भी विचार हो, यदि पूरी क्लास एक ही विचार या एक ही सोच रखती है तो, तो वहां पर कलेक्टिव नाउन को माना जाता है सिंगुलर, यानी कि यहां पर जो द क्लास है वो सिंगुलर सब्जेक्ट मानी जाएगी। इसलिए यहां पर आएगा क्या, यहां पर आएगा बच्चे इज आएगा, आर नहीं आएगा। लेकिन यदि दूसरे वाक्य देखें आप, तो दूसरे वाक्य में पूरी क्लास अपने नए टीचर के बारे में अलग-अलग विचार है। मान लीजिए कोई अच्छ-, खुश है, कोई नाराज है, कोई असंतुष्ट है। तो यदि कलेक्टिव नाउन का एक्शन या कलेक्टिव नाउन की सोच या कलेक्टिव नाउन का जो भी, अ, प्लानिंग है वो यदि बट गई तो वहां पर क्या होगा, वहां पर इस कलेक्टिव नाउन को माना जाता है प्लूरल, यानी कि सेकंड वाक्य में जो आपका कलेक्टिव नाउन है ये प्लूरल सब्जेक्ट हो गया डिफरेंट व्यूज की वजह से, इसलिए यहां पर हैव आएगा। प्यारे बच्चों, यदि ये क्लियर है तो एन लिख दीजिए, एन मतलब नेक्स्ट। फिर मैं अगले पन्ने पर कुछ एग्जाम में आ चुके सवाल आसान तरीके से दूंगा। हाँ बेटा, कुछ एग्जाम में आ चुके सवाल आसान तरीके से दूंगा। बेटा अभी तक जो समझाया आज समझ में आ रहा है ना बेटा? जल्दी से बताइए, अभी तक जो समझाया समझ में आ रहा है ना? यदि आ रहा है तो एक बार थम्स अप दे देना, थम्स अप पक्का देना अगर समझ में आ रहा है तो।
तो अब मैं आपको दे रहा हूं कुछ एग्जाम्पल, मगर उससे पहले आ, मैं आपको बता दूं, देखो कलेक्टिव नाउन के यदि एक जैसे थॉट्स हैं, विचार हैं, या फिर ओपिनियन है, या क्रिया है, या व्यूज हैं, तो कलेक्टिव नाउन के साथ सिंगुलर वर्ब और इट और इट्स आता है, इट और इट्स आता है। क्या बोला मैंने? यदि कलेक्टिव नाउन के सिमिलर यानी एक जैसे, सिमिलर यानी एक जैसे विचार ऑप्शन, तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब और इट और इट्स आता है। इट और इट्स का अंतर मैं आपको प्रोनाउन में सिखाऊंगा। और यदि इनका डिसिमिलर यानी विचार अलग अलग है, विचार अलग है, ओपिनियन अलग है, एक्शन या व्यूज अलग है, तो प्लूरल वर्ब और दे और देयर का हिसाब से काम चलता है। तो देखो बेटा, आपके सामने दो वाक्य हैं, इन दोनों में कलेक्टिव नाउन कौन कौन से हैं देख लीजिए। इनमें है जूरी कलेक्टिव नाउन, तो आपका सवाल है किसमें ए आएगा और किसमें बी आएगा। हाँ बच्चों बताइए जरा। हाँ बेटा जरा बताना। थैंक यू पुष्पा बेटा। तो देखो बेटा शाबाश, देखो पहला वाक्य क्या कह रहा है, जूरी मतलब जजों का समूह, जूरी मतलब जजों का समूह। कि यूनानिमस का मतलब होता है क्या? यूनानिमस का मतलब होता है एक मत, यानी कि सभी का एक जैसा विचार है कि जो जूरी है वो एक मत है अपने फैसले में। तो यहां पर बच्चे आंसर क्या होगा? यहां पर वाज होगा और इट्स आएगा, यानी आंसर होगा पहले का ए ए। और नीचे देखिए डिवाइडेड अबाउट देयर व्यू, कि वो अच्छा व्यू में एस लगाना था, व्यू में एस, अबाउट देयर व्यू है ना, व्यूज। तो यहां पर जूरी का विचार, कल्प्रिट का मतलब होता है दोषी, कल्प्रिट मतलब दोषी, इस पर दोष लगा है। तो जो जूरी है उसके अलग अलग विचार हैं कल्प्रिट के बारे में, ठीक है बच्चा। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा बेटा क्या, यहां पर सब कुछ प्लूरल माना जाएगा, यानी कि यहां पर वर आएगा और देयर आएगा। हाँ बेटा क्लियर हो गया, क्लियर हो गया बेटा। हाँ बच्चे अगर ये क्लियर है तो मैं आ, तो फिर लिख दीजिए सी लिख दीजिए, फिर मैं एक और एग्जांपल दूंगा, दो और एग्जांपल देना चाहूंगा। अगर ये क्लियर हो गया तो सी लिख दीजिए, मैं दो एग्जांपल और देना चाहूंगा। हाँ बेटा नहीं अरविंद जी ये मत कहिए एक बार और, एक बार और नहीं बोलो तीसरी बार और, क्योंकि एक बार बता चुका, फिर दूसरी बार बताया, तीसरी बार बताऊंगा। लेकिन आपने देखा यहां पर भी जो मैंने वाक्य लिखे थे इसमें एक चीज आपने और गौर की होगी कि जब क्लास का एक ही जैसा, जब क्लास का एक ही जैसा विचार है तो यहां पर क्या आएगा, इट्स, और यहां पर क्या आएगा, देयर। ठीक है, अब मैं एक बार और नहीं तीसरी बार दे रहा हूं, तीसरी बार दे रहा हूं भाई, तो तीसरी बार देखो इसके एग्जाम्पल आंसर दीजिएगा। हाँ जी हिंदी है, पहले मैं आपको ये दे दूं ए बी ए बी, A B A B. अब हिंदी करते हैं। आर्मी जो है उसने फैसला किया, आर्मी ने डिसाइड किया, डिसओबे, ओबे मतलब बात मानना, डिसओबे मतलब बात ना मानना, कि आर्मी ने फैसला किया कि वो अपने कमांडर की बात नहीं मानेगी। ठीक है, तो यहां पर, यहां पर सभी के विचार एक जैसे हैं, सभी के विचार एक जैसे हैं, इसलिए हैज आएगा और इट्स आएगा। लेकिन यहां का डिफरेंट ओपिनियन क्या लिखा हुआ बच्चों, यहां लिखा हुआ है डिफरेंट ओपिनियन, यानी अलग-अलग विचार हैं। आ गया, तो इसलिए यहां पर बेटा हैव आएगा और देयर आएगा। हाँ बेटा जी क्लियर हो गया। <coughs> आ, संजीत कुमार जी, आ, आप एक काम कर सकते हैं संजीत जी, आ, आ, SSC देखो बच्चे कह रहे हैं वो कैब, वो कैब के लिए बोल रहे हैं, तो बेटा वो कैब कराने की कोशिश क्या करूंगा, लेकिन ग्रामर कर लें बेटा। देखो आप लोग, एक चैनल है, एक चैनल है, आ, SSC एग्जाम्स खान, खान, अरे यार, khan global studies, ये एक चैनल है, ठीक है बेटा। इसमें कितनी क्लासेस हैं, इसमें बेटा 54 क्लासेस आपको मिल जाएंगे। कितनी? वोकैबुलरी की 54 क्लासेस आपको मिल जाएंगी, जिसमें, जिसमें सिनोनिम एंटोनिम भी हैं, इडियम्स फ्रेजेस भी हैं, और वन, अच्छा वन वर्ड तो आपके में आता ही नहीं, और द हिंदू का एडिटोरियल भी है, द हिंदू का एडिटोरियल भी है। आ, क्या आपके लिए 53 क्लासेस काफी रहेंगी संजीत भाई? आ, बाकी बच्चे भी बताएं, क्या 53 क्लासेस काफी रहेंगी आपके लिए? यदि काफी रहेंगी तो यस लिख दीजिए, क्योंकि आपकी SSC exams Khan global studies channel पे आपको 53 क्लासेस, सॉरी 54 क्लासेस आपको मिल जाएंगी। ठीक है बेटा, इतना काफी रहेगा बेटा, है ना। और इसमें द हिंदू एडिटोरियल भी कराया गया है रोज, है ना। चलिए बेटा तो आगे बढ़े, आगे बढ़ जाए बेटा। देखो बेटा आपको अ, अरविंद यादव जी बेटा आप लोग केवल previous year memory based question वो ले लीजिए, ठीक है। अच्छा लाइक्स देखो, देखो लाइक्स करने में कितनी खतरनाक कंजूसी कर रखी है, क्या कर रहे हो।
है ना। बिल्कुल कंजूसी कर रहे हैं बच्चे, दिल दिल बेटा। चलिए अगला कॉन्सेप्ट करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट काफी इंपॉर्टेंट है। अगला कॉन्सेप्ट देखो, बिल्कुल लाइक करने में कंजूसी हो रही है, बता रहा हूं मैं। चलो नहीं क्या है, है ना, क्या कर रहे हो। अगला कॉन्सेप्ट क्या है, द प्लस नाउन। अब ये जो कॉन्सेप्ट सिखाने जा रहा हूं बिल्कुल बेसिक से सिखाऊंगा, समझिएगा, ठीक है। हाँ बेटा, मेरी क्लास होती है उसी चैनल पर 10 से 11 होती है, उसमें मैं ग्रामर कराता हूं केवल, मगर वहां मैं कराता हूं बेटा उस चैनल पर SSC के केवल केवल और केवल SSC की तैयारी कराता हूं मैं। वहां पर Bank की क्लास नहीं होती, लेकिन वो क्या तो सेम है, है ना। हाँ, यहां पर केवल Bank की कराऊंगा बेटा मैं, है ना। तो चलो, अब वो क्लास होती है बेटा मेरी उस चैनल पर SSC के 10 से 11, 10 से 11 बजे तक। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन आप तब यहां पढ़िएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने इस कॉन्सेप्ट को सिखा रहा हूं मैं। पुअर, पुअर्स आर हेल्पलेस। हेल्पलेस पता ही है, असहाय, कि गरीब असहाय होते हैं। अगला, द पुअर्स आर नहीं, आर हेल्पलेस। तीसरा वाक्य है द पुअर आर हेल्पलेस। अगला है पुअर इज हेल्पलेस। अगला है, ये काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बेटा, ठीक है। अगला है द पुअर इज हेल्पलेस। और कोई रह गया, poors, the poor, poor is helpless. चलिए ओके, एक और कर देते हैं, एक और कर देते हैं, क्योंकि छह प्रकार के रूप में वो पांच प्रकार की गलतियां देते हैं, पांच प्रकार की गलतियां देते हैं। पुअर्स इज हेल्पलेस। अब देखिए हिंदी है, हिंदी है गरीब असहाय होता है। क्या हिंदी है? गरीब असहाय होता है। तो प्यारे बच्चों, इनमें से कौन सा वाक्य सही है? और आपको एक हिंट दे दूं, केवल एक ही वाक्य सही है, केवल एक ही वाक्य सही है इन पांचों में से। आ, चिंटू, पूजा, अतुल, अंकिता, राजेश, नेहा, मृत्युंजय, सोनाली, पूजा, आस्था, संजीत, आ, संजीत का तो आंसर नहीं है, मधुसूदन, नेहा, क्या बात है। तो अब मैं आंसर दे रहा हूं बेटा, इसमें केवल तीसरा सही है, बाकी सारे गलत हैं। और हिंदी है कि गरीब असहाय होता है। तो सवाल उठता है कि क्यों ये सही है और बाकी क्यों गलत है। अब इस सवाल का जवाब क्या है, इसको देखेंगे। आइए बच्चों, इसका सवाल का अब रीजन जानना चाहेंगे आप, तो रीजन देखिएगा, रीजन क्या है कि जब भी द प्लस नाउन वाक्य में, जब भी द प्लस नाउन वाक्य में पूरे समुदाय, पूरे समुदाय यानी कि कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि दर्शाता है, तो जो नाउन है ये हमेशा, जो नाउन है ये हमेशा एक वचन यानी सिंगुलर रहता है। लेकिन माना जाता है इसको, माना जाता है इसको प्लूरल सब्जेक्ट, प्लूरल सब्जेक्ट माना जाता है इसको। और इसी वजह से इसके साथ प्यारे बच्चों प्लूरल वर्ब आती है। जैसे कि, तो इसलिए देखिए, आ, इसलिए जैसे मैंने कहा, देखिए पहले में क्या गलती है, देखो जरा, पुअर्स नहीं होना चाहिए था, पुअर्स ये भी ना, द पुअर्स नहीं, द प्लस पुअर सिंगुलर है। और देखो पुअर इज ये भी गलत है, द है ही नहीं, है ना, आर भी होना चाहिए था, द पुअर इज नहीं होगा, आर होगा। यहाँ पर पुअर्स में द गायब हो गया और ऐसे नहीं लगना चाहिए था। तो ये याद रखना, जब भी द प्लस नाउन पूरे समुदाय को दर्शाए, पूरे समुदाय को रिप्रेजेंट करे, तो नाउन हमेशा एक वचन, लेकिन माना जाता है प्लूरल सब्जेक्ट, और क्रिया हमेशा बहुवचन, क्योंकि सब्जेक्ट प्लूरल है। अब इसका एक एग्जांपल मैं देना चाहूंगा जो आपके एग्जाम में आया।
और आ, मैं आपको एस बी आई पीओ लेवल का एक क्वेश्चन दे दूं इसी नियम पे आधारित। यदि आज्ञा है, परमिशन है तो पी लिख दीजिए, परमिशन है तो पी लिख दीजिए, परमिशन है तो पी लिख दीजिए। मैं एस बी आई पीओ का एक क्वेश्चन देना चाहूंगा इसी क्वेश्चन पर। ओके, बच्चों ने परमिशन दे दी है। तो वाक्य देखिएगा, वाक्य क्या है, आइए देखते हैं बच्चों। वाक्य है the youngster are the future of their country around the world. ठीक है, और ये डी है और आपका नो एरर है, आ, सही है, आपका नो एरर है ई ऑप्शन। तो जब बच्चे ने ये क्वेश्चन देखा, हिंदी है नौजवान देश का भविष्य होते हैं, तो प्यारे बच्चों इसमें गलती क्या है? अधिकतर बच्चों को लगा सही तो है, अधिकतर बच्चों को लगा सही तो है, लेकिन गलत क्या है? यहां पर एस नहीं होना चाहिए था यंगस्टर में। यहां पर यंगस्टर में, यंगस्टर में, ओहो, ओहो क्या कर दिया मैंने, यंगस्टर्स में क्या नहीं होना चाहिए था? यंगस्टर में एस नहीं होना चाहिए था, यानी कि गलती ए में है, गलती ए पार्ट में है। ठीक है बच्चे, क्लियर हो गया? क्लियर हो गया बेटा, क्लियर हो गया तो लिख दीजिए एन, एन मतलब नेक्स्ट। समझ में आ गया बेटा? क्लियर हो गया तो एन लिख दीजिए, एन मतलब नेक्स्ट। क्या बात है, मजा आ गया, मजा आ गया बेटा। अगला क्वेश्चन करते हैं, शाबाश बच्चों। अच्छा, अब केवल चौदह मिनट रह गए हैं, तो क्या मैं आपको क्वेश्चंस दे सकता हूं अगर आपकी परमिशन हो? बाकी हम लोग है ना, क्वेश्चंस दे सकता हूं बेटा अगर आपकी परमिशन हो तो क्वेश्चंस दे सकता हूं मैं आपको।
है ना। प्रैक्टिस कर लें आप जरा, पूछो आज बच्चों ने का परमिशन है। चलिए बच्चे ने, बच्चे मेरी लैंग्वेज समझ गए। <laughs> थैंक यू प्यारे बच्चों, थैंक यू वेरी मच। तो यहाँ पर अब हम करेंगे, अ, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, ठीक है बेटा, बेस्ट ऑफ लक। मगर मेरे को बहुत जोर से एसबीआई पीओ आ रहा है, क्या मैं एसबीआई पीओ का क्वेश्चन दे दूं एक? क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि मैंने बच्चों को इतना अच्छा तो पढ़ा दिया है कि आप एसबीआई पीओ का क्वेश्चन दे, आंसर क्वेश्चन देने की मेरी हिम्मत है। अगर एसबीआई पीओ पूछ सकता हूं मैं, ओके, क्योंकि देखो मैं जो पढ़ा रहा हूं वो sbi clerk और पीओ तक आएगा। पीओ बहुत अच्छा लेवल माना जाता है। चलिए, और आप विश्वास नहीं करेंगे, क्वेश्चन देख के आपको लगेगा <laughs> कितना आसान है। तो बच्चों ये पहला क्वेश्चन एसबीआई पीओ लेवल का है, आराम से आंसर दीजिएगा, कोई जल्दी नहीं है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट ही है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का ही है। The request for the special reservation to women in various organizations were supported. ध्यान से देखेंगे, ट्राई नहीं बेटा, मैं बता रहा हूं, आ, अंकिता बेटा, सब लोग आंसर सही दें, मैं जल्दी मत करना, जल्दी मत करना, आराम से पढ़ना, अंत तक आराम से पढ़ना। मैं हिंदी बता देता हूं। The request for special reservation, कि जो रिक्वेस्ट थी स्पेशल रिजर्वेशन की महिलाओं के लिए ना, इन वेरियस ऑर्गेनाइजेशन, कई संस्थाओं में वर सपोर्टेड, उसको सपोर्ट किया गया है ना, द मेजोरिटी ऑफ लीडर्स, उसको कई लीडर्स ने सपोर्ट किया इन द पार्लियामेंट। क्या गलती है जरा बताइए कि बेटा आस्था कह रही है SSC, अ, सीजीएल ज्यादा अच्छा है या एसबीआई पीओ? बेटा मैं तो मानता हूं जो नौकरी, नौकरी लग जाए वो बेस्ट है। क्या बात है, संजीत ने आंसर दे दिया, पल्लवी ने भी आंसर दे दिया, बी बिल्कुल सही जवाब है। सी में गलती, वाज आएगा वर नहीं। बिल्कुल सबसे पहले संजीत, पल्लवी, निगम, अजीत, नेहा, सुषमा, क्या बात है, सी आंसर आया बिल्कुल सही। सी में वाज होगा, बिल्कुल सही जवाब। वर की जगह वाज होना चाहिए, वर की जगह वाज होगा। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, वर की जगह वाज होगा। कारण यहां पर देखिए प्रेपोजिशन है फॉर, इसका मतलब स्पेशल रिजर्वेशन क्या है, ऑब्जेक्ट है। टू प्रेपोजिशन फिर से आ गया, टू प्रेपोजिशन फिर से आ गया, इसका मतलब विमेन भी, विमेन जो है ये भी ऑब्जेक्ट है। अब है ना विमेन इन, इन आ गया फिर से प्रेपोजिशन, इन आ गया फिर से प्रेपोजिशन, इसका मतलब वेरियस ऑर्गेनाइजेशन भी ऑब्जेक्ट है। तो बचा कौन, सब्जेक्ट कौन है प्यारे बच्चों, सब्जेक्ट है रिक्वेस्ट, सब्जेक्ट है रिक्वेस्ट। देखो क्या सपोर्ट किया, रिक्वेस्ट है स्पेशल रिजर्वेशन के लिए महिलाओं के लिए अलग अलग संस्थाओं में, उसको सपोर्ट किया गया, उसको सपोर्ट किया गया, वाज सपोर्टेड। क्या सपोर्ट किया गया, जो रिक्वेस्ट है।
कौन कहता है, कौन कहता है एसबीआई पीओ टफ है? मेरे बच्चों ने, मेरे शिकारी बच्चों ने बेटा पीओ का आंसर दे रहे हो आप लोग। sbi clerk को टफ क्यों समझते हो? पीओ का आंसर मैं दिलवा रहा हूं आपसे। पीओ लेवल के क्वेश्चन है, पीओ लेवल के क्वेश्चन कर पा रहे हो आप, है ना बेटा? आगे बढ़े बेटा। अच्छा, जो बच्चे लेट आए हैं मैं उनसे माफी चाहूंगा बेटा कि आप लोगों को शायद कुछ चीजें ना समझ में आ रही हो, क्योंकि आज ये तीसरी क्लास है बेटा। आगे बढ़ जाऊं, एक और सवाल, एक और सवाल पूछ लूं बेटा, तैयार हैं आप तो नेक्स्ट लिख दीजिए। एक और सवाल पूछ लूं मैं आपसे, तैयार? चलिए बच्चों ने परमिशन दे दी अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन, ओहो, अगला question, Each of the students in the computer class has to type their own research paper. कि Computer क्लास के हर विद्यार्थी को अपने रिसर्च पेपर क्या करने होंगे, टाइप करने होंगे सेमेस्टर में। आंसर दीजिए क्या गलती है। शाबाश, ध्यान से पढ़िएगा, बड़ा आसान है। और यदि आंसर समझना है तो एच लिख देना, एच मतलब हिंट, मैं हिंट दे दूंगा, मगर आंसर गलत मत देना बेटा। क्या गलती है बताइए जरा बेटा। एरर है वीरेंद्र बेटा, जल्दी मत करो, जल्दी का काम शैतान का। नहीं बेटा, नहीं बेटा, राजेश जी गलत आंसर दे रहे हो। एक बच्चा आंसर सही दे दो मेरे को, केवल एक बच्चा। अरे नहीं, हैव नहीं यार, क्या कर दिया, दिल तोड़ दिया तुम लोगों ने यार, क्या कर रहे हो यार। हैव नहीं होगा, है सही है। अरे देयर नहीं होगा, हिज होगा भाई। केवल आंसर है ओनली सी, यानी डी आंसर है। हाँ, कुछ बच्चों ने आंसर सही दिया है। क्यों होगा? देयर के जगह हिज होगा। अरे स्टूडेंट है बेटा, इट्स कैसे हो जाएगा? स्टूडेंट्स है तो इट्स नहीं होगा, इट्स तो नॉन लिविंग में आता है ना बेटा पिंटू भाई, इट्स तो नॉन लिविंग में आएगा, हिज होगा। क्यों होगा आइए समझाता हूं कि हिज क्यों होगा। और ये चीज मैंने परसों भी बताई थी, फिर से बता रहा हूं इस बार बेटा दिल थाम के सुनना आराम से। इस तरह बताऊंगा कि जिंदगी भर नहीं बोलोगे। देखो बच्चे, दो भाई हैं, पहला है ईच, ईच। अच्छा है कौन ये? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। क्या है? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। तो ईच के साथ सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब आती है, यानी एक वचन संज्ञा और एक वचन क्रिया आती है। You know, you know that, है ना? Example, example, each boy oblique boys is oblique are हैप्पी, हैप्पी नहीं ऑनेस्ट कर देते हैं, ऑनेस्ट है ना बच्चे, लड़के ईमानदार होते हैं, लड़के ईमानदार होते ही हैं मेरे, है, है ना लड़के। तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर आएगा बॉय नहीं बॉयज। अच्छा ईच के बाद सॉरी उल्टा बोल दिया, बॉय आएगा, बॉय आएगा और इज आएगा। ईच के साथ एक वचन संज्ञा और एक वचन क्रिया। लेकिन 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 मगर किंतु परंतु इसका एक बड़का भैया है, इसका एक बड़का भैया है, कौन सा? वो है ईच ऑफ। कौन है? ईच ऑफ। इसके साथ प्लूरल काउंटेबल नाउन यानी बहुवचन संज्ञा, ईच ऑफ के बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन, मगर सिंगुलर वर्ब यानी कि एक वचन क्रिया आती है। क्यों? क्योंकि प्रेपोजिशन है ऑफ, प्रेपोजिशन है ऑफ, तो यानी कि ये नाउन ऑब्जेक्ट हो गया। और इसके साथ जो पॉजिटिव एडजेक्टिव हैं, पॉजिटिव एडजेक्टिव हैं वो भी सिंगुलर आएंगे, है ना, जेंडर के हिसाब से, जेंडर के हिसाब से वो भी singular possessive adjective, singular possessive adjective आएगा। हिज हर ना, हिज और हर आएगा, ऐसे आएगा। जैसे एग्जांपल देखिए, एग्जांपल है each of the boy oblique boys is oblique are doing his oblique their work, कि हर लड़का अपना काम कर रहा है, हर लड़का अपना काम कर रहा है। अब यहां पर ऑफ आ गया, इसका मतलब अच्छा नाउन तो प्लूरल रहेगा, नाउन तो प्लूरल रहेगा, लेकिन इज आएगा, आर नहीं, और हिज आएगा, अरे हिज आएगा, <coughs> हिज आएगा, देयर नहीं आएगा, हिज आएगा, देयर नहीं आएगा। इसी तरह ईच ऑफ द स्टूडेंट्स, गौर से देखिए बच्चों, each of the students in the computer class has, has सही है ना, हेल्पिंग ऑफ, अब समझ में आ गया हैज क्यों सही है, हैज क्यों सही है समझ में आ गया, हैज क्यों क्लियर है, क्योंकि ईच ऑफ के बाद संज्ञा बहुवचन क्रिया एक वचन, और यहां पर हिज आएगा, देयर नहीं आएगा। ये गलती थी। क्या यह मुश्किल है? हाँ बच्चे, क्या यह मुश्किल है क्या बताइए, कितना आसान है? शाबाश बच्चों, क्या हम आगे बढ़े? मुश्किल है क्या? नहीं ना। तो यदि ये क्लियर हो गया है, अगर आपको क्लियर हो गया तो एन लिख दीजिए, एन मतलब नेक्स्ट। कोई कह सकता है ये पीओ लेवल के क्वेश्चन है, नहीं ना, क्या बात कर दी। मैंने ये सोच रखा था कि मैं पढ़ाऊंगा बच्चों को sbi clerk, लेकिन बेसिक से पीओ लेवल तक ले जाऊंगा। और मैं दावे से कह रहा हूं बेटा, आप में से कोई किसी से कम नहीं है, बस आपको जिद पकड़नी है कि होगा। और याद रखना बच्चा, अंग्रेजी का ज्ञान बुद्धिमानी की निशानी नहीं होती। यदि ऐसा होता तो सारे अंग्रेज बुद्धिमान होते। अंग्रेजी का ज्ञान केवल एक भाषा का ज्ञान है। मैं भी बेटा हिंदी भाषी क्षेत्र से हूं, ठीक है, तो मैं भी यूपी का लड़का हूं, है ना, अब तो बुढ़ा हो गया लगता है, तो बेटा यूपी का मैं भी हूं, है ना। मेरे कई विद्यार्थी हरियाणा से, बिहार से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से मुझसे पढ़ते हैं। लेकिन मैंने एक चीज़ कसम खाई, जब मेरी अंग्रेजी कमज़ोर थी तो मैं भी बड़ा परेशान रहता था, लेकिन मैं बहुत किस्मत वाला था कि मुझे एक गुरु मिले, एक महिला थी, एक टीचर थी मैम, क्योंकि मैंने पढ़ाई की उनसे, और उनसे बेटा मैंने सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक उनसे पढ़ाई की और उसका मुझे फ़ायदा मिला कि मेरे को अंग्रेजी उनसे बहुत कुछ सीखने को मिली। तो बच्चे, जो चीज़ जैसे मुझे मिली है मैं वैसे ही बेस्ट आपको दे रहा हूं। आगे बढ़ जाए बेटा, अगला क्वेश्चन करें। हाँ बेटा, अगर अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं उसमें भी english काम आ जाएगी बेटा। आगे बढ़ जाऊं बेटा, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन करेंगे। Every one of the film you suggested are not worth seeing, कि हर मूवी जो तुमने सजेस्ट की थी वो वर्थ नहीं है देखने लायक, मतलब देखने लायक नहीं है। वर्थ मतलब कीमत। क्या गलती है? हाँ वीरेंद्र वर्मा जी बोलिए बेटा, शाबाश बोलिए। हाँ बच्चा, बाकी बच्चे भी आंसर दीजिए, क्या गलती है? ए बी सी डी, क्या आंसर होगा बताइए जरा, कैसे भी आंसर दीजिए, कैसे भी आंसर दीजिए बेटा। आर की जगह इज आएगा, यानी आंसर क्या है? ओनली डी। वेरी गुड बेटा, आंसर क्या है? ओनली डी आंसर है। वेरी गुड बेटा, ओनली डी आंसर होगा। कारण यहां पर इज आना चाहिए क्योंकि ऑफ आ गया, तो इसलिए हम क्या लगाएंगे? इज लगाएंगे। एवरीवन है ना, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। शाबाश बच्चों, शाबाश। आगे बढ़ जाऊं बेटा, आगे बढ़ जाऊं। चलिए बच्चों, शाबाश मेरे प्यारे बच्चों। अच्छा, अब हम मंडे को मिलेंगे, लेकिन उससे जाने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करना चाहता हूं, यदि आपकी परमिशन है तो।
हाँ बेटा, एक बात मैं कहना चाहूँगा, आ, मैं एक बात आपको कहूँगा, अगर आपको परमिशन हो तो मैं एक बात कहना चाहूँगा। बेटा देखो, एक चीज़ याद रखना कि आप चाहे इस वक्त स्कूल में बैठे हों, कॉलेज में बैठे हों, घर पे बैठे हों, चाय पी रहे हों, आप जब चलते हैं तो आपके माता-पिता के सपने आपके साथ चलते हैं। जब आप दौड़ते हैं तो आपके माता-पिता के सपने आपके साथ दौड़ते हैं। जब आप चोट खाते हैं तो वो आपके माता-पिता के सपनों पे चोट लगती है। और आपको पता ही है, कोई व्यक्ति कितना भी अच्छा हो, यदि अपने माता-पिता के सपनों के लिए काम नहीं करता तो बेटा दुनिया उसको वैल्यू नहीं करती। और माता-पिता का सपना ये नहीं होता इंजीनियर बन जाओ, डॉक्टर बन जाओ, सरकारी नौकरी ले लो, नहीं। माता-पिता का सपना होता है कि मेरा बच्चा अपने पैरों पे खड़ा हो जाए। तो बेटा आप जो करें, ये सोच के ना करें कि आपका सपना क्या है, ये सोच के करें कि मेरे को अपने माता-पिता के सपने पूरे करने हैं। और आपको एक बात बता दूं, एक बात कहूंगा कि यदि आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी सरकारी नौकरी की, तो आपके पिताजी या आपकी मम्मी बताते होंगे रिश्तेदारों को या जानकारों को कि मेरा बच्चा सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा है। तो यदि एक साल बाद जब बच्चा कुछ सफलता प्राप्त नहीं कर पाता तो बेटा पेरेंट्स को दुख होता है, वो बड़े है ना परेशान हो जाते हैं कि जिन लोगों से कहा है वो पूछेंगे शर्मा जी क्या हुआ आपके बच्चे का। तो बेटा ऐसा मत होने देना कभी अपने लिए, ठीक है बेटा, याद रखना। अच्छा, एक संस्कृत में श्लोक है, अब मैं बोलना चाहूंगा, आ, एक संस्कृत में श्लोक है विद्यार्थियों के लिए कि विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम और सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, और विद्यार्थी वा कुतो सुखम और सुखार्थी वा कुतो विद्याम। इसका मतलब क्या है कि सुख चाहने वाले में विद्या नहीं होती, जो सुख यानी आनंद चाहता है, सुख चाहता है, उसको विद्या नहीं मिलती। और जब विद्या, विद्या मतलब केवल पढ़ाई नहीं होती, विद्या मतलब अगर आप हलवाई बने तो इतने अच्छे कि आपके एरिया में आप जैसा हलवाई ना हो, यदि आप कारपेंटर बने तो इतने अच्छे कि आपके पूरे एरिया में आप जैसा कारपेंटर ना हो। तो कोई भी विद्या अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, किसी भी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, तो इतनी कीजिए कि आपको शीशे में देख के अपने आप पे गर्व हो कि भाई मजा आ गया। तो विद्या चाहने वाले के लिए सुख नहीं और सुख चाहने वाले के लिए विद्या नहीं, ठीक है बेटा। तो आप लोग प्लीज मेहनत कीजिए, ईमानदारी से मेहनत कीजिएगा और अपना बेस्ट दीजिएगा। और हाँ, एक आखिरी रिक्वेस्ट और है सभी बच्चों, कल मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ रहा था, मैं आपको बताना चाहूंगा, कल मैंने बेटा आप लोगों के कमेंट पढ़े, मैं उन बच्चों का धन्यवाद दूंगा और जो बच्चे कमेंट नहीं कर रहे उनका भी धन्यवाद है। लेकिन ये कमेंट्स जो हैं बच्चों ने किए थे कल, इनका नाम लेना चाहूंगा, गुड़िया कुमारी, क्रिस्टल, वीरेंद्र, संजीत, Zahoor, Neha Rani, Prince, Rani Pari, dear Krishu, miss Anya, Mansi, Shweta, Surendra, user four K, Aastha, Pushpa, Komal Singh, Shagu Pakreem, okay, Anil Chaudhary, Sanjay, Pooja, Neha Kumari, Ambika, Samveer, Ranveer, Sichan Dremon, railway, DDA, Niket, Akanksha, multimedia, Rajesh, Ravi, Deepali, youth, Rani Sharma, Arya, इन सभी को धन्यवाद बेटा जिन्होंने मेरे को कमेंट्स किए। और मैं चाहूँगा आप लोग भी सारे बच्चे क्लास का तो उन्हें कमेंट करके बताएं कि आ, आपको क्लास कैसी लग रही है। कोई भी कमेंट किए बिना जाइएगा मत, ठीक है बेटा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है बेटा। क्लास कैसी लग रही है पक्का बताइए। कल मंडे को हम नया टॉपिक करेंगे बिल्कुल बेसिक से एग्जाम लेवल तक। तो मस्त रहें, व्यस्त रहें, ज़बरदस्त रहें, माता पिता की बात मानें, अपना ध्यान रखें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।